आदिन दानाबिरमनी सिक्खाप दिंस्माद यावली आदिन दानाबिरमनी सिखाप दिंस्माद यावली दमपद manufacture की पहली और दूसरी गाता है एक ही गाता है लगवग इसकी एक ही कहानी है ये 129 और 139 129 और 135 च्छे भिक्कू होते हैं जो सीनियर होते हैं एक बार वो एक बिहार में जाते हैं वहां कुछ भिक्कू होते हैं जो उनसे जूनियर होते हैं सामने होते हैं एज के हिसाब से यानि कि जो धमन में एज है उसके हिसाब से तो वो वहाँ जाके कहते हैं कि हमें यहां रहना है आप यहां से चले जाओ या हम यहां ऐसा करेंगे आप यहां मत करो या आप भी करो हम भी करें कुछ उनमें वाद विवाद होता है वाद विवाद में बहुत ज़्यादा मौखिक एक दूसरे को पर बार होता है फिर मारप्य टाकी मिनो गदाती है और एक दूसरे को मारप्य बी था होती है जगडा पहुँन आया है भगवान की पास में भगवान जगड़नी को सुनते है अब फिर यह दो गाता हैं कहते है धरसले एक बाद साफ है क्योंकि जैसे आज कल के समय में जो पहले सिरू में primary class होती है एक से लेके पांच नि तक फिर पांच मीं से लेके आठ हुए-स फिर आठ से लेके दस तक फिर दस से लेके बारे तक फिर बारे के बाद मैं Ş произ meditation करने के एजुकेसन सेंटर थे या जिनको यूनिवस्टी का है चलती फिरती वो थी उनमें भिक को आते थे बिलकुल नए आते थे कुछ सीखते थे उनकी एज पुरानी हो जाते थी दस साल की एज तक लगबग वो सामने रहते थे फिर उनकी जो भिक को पुला जाता था थेर और जो 10 साल से 20 साल तक थेर रहता था उसको फिर महा थेर बोलते थे और 10 साल से कम वाले को सामने रहते थे और सामने जो टेनिंग करते थे फिर उनके टेस्ट वगरा होते थे जिसको उपसंदा बोलते हैं टेस्ट वगरा होने के बाद में एक्जाम वगरा होते थे मौकी ग को हुआ या नहीं हुआ क्या कमी है क्या नहीं है और महिने में दो बार उनकी बड़ी क्लास लगती थी जिसमें वो अपना उपोस्त करते थी उपोस्त का मतलब है कि जो उन्हें पढ़ाया है उसका और उपोस्त करना ये उनका लगाता चलता रहता था और पीन सो पैसेट दिल आपस में लड़ते हैं, पिड़ते हैं, बाल खीशते हैं, नौसते हैं, मारते हैं, वैसे ही वहाँ भी होता था, क्योंकि हर तरह की भिक्वाते थे, जो सीख गए हैं, वो तो संयम हो गए, अपने आपको उन्होंने सहीत कर लिया है, जो अभी नेने आये हैं, उन्हें तो अभ कार हैं, सब्बे तसंती दंडस से, सब्बे भायनती मच्चुनों, अत्तानंग उकमं कत्वा, नै हने नै घाते, यानि सब्बे तसंती दंडस से, तस्ती माने होता है कापना, यानि जो कापता है उसको तस्ती बोलते हैं, तो सब्बे तसंती, सब्बे तसंती का मतब है, दं जो जो दंड मिलेगा परिश्मेंट मिलेगी सब उसे तस् leकारते भायंती उन्हेंगों हैई prima came that मुझने कदे हैं अपने को इतल एक के जिसको आप पीट रहे हो जिसको आप मार रहे हो इसको आप धौश जमा रहे हो उसकी जगे आप अपने आपको रख के देखो कि आपको कैसा आनुबव होता है कैसा लगता है ने हने ने घातें ना ही हने करें यानि कि ना ही तो हत्या करें और ना ही धात करें ना ही हमला करें यह वो पहली गाथा में कहते हैं और फिर वहीं दूसरी गाथा कहते हैं जो 130 नंबर की है सब्बे तसंती दंडस्य सब्बे संग जीवितंग पियंग अत्तानंग उपमंग कत्वा ने हने ने घाते यानि सब्बे तसंती दंडस्य सब्बे संग जीवितंग पियंग अत्तानंग उपमं कत्वा इसको आप अपने उपर रख कर देखो इसकी उपमं आपने आप पर करके देखो ने हने ने घाते ना ही मारें हत्य करें ना ही घात लगाएं ना ही हमला करें ना ही घाव लगाएं ऐसा उनको समझाते हैं और इस परकार वो जगड़ा शांत होता है धन्यवाद आप सबी से यह निविदन हैं कि अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी आप अपने फेस्टूक पे अपने पेज़ पे अपने टूटर पे या अपने हंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं, आप यूटूब पे चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं, इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की बिल् कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद अंसरेन गच्छामू तो धम सैनम गच्छामी तंसरेन गच्छामू तंसरेन गच्छामू संगम सरेन कच्छामू संगम सरेनं गच्छामी तो धम सैनम गच्छामी तो धम पूदधन सैनम गच्छामू तूतियं पिधंदम मरसे नूं गच्छाम। तूतियं पिधंदम मरसे नूं गच्छाम। दूतियों पी सर्णों सर्णों गच्छाम। दूतियों पी सर्णों सर्णों गच्छाम। ततियों पी बुद्धों सर्णों गच्छाम। ततियों पी बुद्धों सर्णों गच्छाम। ततियं पी धम्ममर सेनु गच्छाम। साथू, साथू, साथू साथू, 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 साथू